हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के अंतर्गत Graph Theory पर। और आज हम देखने वाले हैं कनेक्टेड कंपोनेंट ऑफ ग्राफ। इसके साथ साथ आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कट एज और कट वर्टेक्स पर, और साथ ही साथ हम देखेंगे कट सेट क्या होता है। तो दोस्तों वीडियो क्लास तक बने रहिएगा। तो दोस्तों इससे पहले हमने डिस्कस किया हुआ है कि कनेक्टेड ग्राफ क्या होता है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। कनेक्टेड ग्राफ में हमने डिस्कस किया था कि एक ऐसा ग्राफ जिसमें यदि हम कोई भी दो वर्टेक्स उठाएं यू और वी, तो वह एक दूसरे के रीचेबल होना चाहिए। तो उस तरह के ग्राफ को हम क्या बोलते हैं, कनेक्टेड ग्राफ बोलते हैं। और यदि ऐसी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो पाती है तब हम उसको बोलते हैं डिसकनेक्टेड ग्राफ। ठीक है, तो आज की वीडियो हम जो डिस्कस कर रहे हैं कनेक्टेड कंपोनेंट ऑफ ग्राफ, ये उस डेफिनेशन से ही निकल कर आता है। जैसे कि डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है, a maximal connected sub graph of G is a component of graph. देखिए मान लीजिए हमारे पास कोई एक ग्राफ दिया हुआ है, ग्राफ कुछ इस तरह से है, यहाँ पर वर्टेक्स है ए बी सी डी। अब यदि काउंट किया जाए कि इसमें कितने कंपोनेंट हैं, तो कितने कंपोनेंट है, इसमें एक ही कंपोनेंट है। कंपोनेंट एक से ज़्यादा तभी हो सकता है जब आपको दिया हुआ ग्राफ डिसकनेक्टेड फॉर्म में हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा कनेक्टेड ग्राफ है, तो इसमें कंपोनेंट कितने होंगे, एक ही कंपोनेंट होगा। ठीक है, अब मान लीजिए हमारे पास ग्राफ में दो वर्टेक्स और हैं, ई और एफ। अब ये टोटल पूरा एक ही ग्राफ है जिसमें कितने वर्टेक्स हो गए हैं, A B C D E F. ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इस वाले पोर्शन से इस तरफ जाने के लिए कोई भी एज हमको नहीं दी हुई है। अब यदि हम इसमें देखा जाए तो कितने कंपोनेंट है, अब इसमें दो कंपोनेंट है। पहला कंपोनेंट ये है और दूसरा कंपोनेंट ये है, और ये दोनों ही इस ग्राफ के सब ग्राफ हैं। ठीक है, और ये सब ग्राफ किस तरह के हैं, कनेक्टेड सब ग्राफ हैं। किस तरह के ग्राफ होना चाहिए, कनेक्टेड सब ग्राफ होना चाहिए। यदि आप ए बी सी डी को देखें, ये जो सब ग्राफ है इस पूरे ग्राफ का, तो ये आपस में पूरे कनेक्टेड है। इसी तरह ई और एफ दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो कंपोनेंट वही होगा जो ग्राफ के अंदर से सब ग्राफ निकलेगा, और साथ ही साथ वो किस तरह का होना चाहिए, कनेक्टेड सब ग्राफ होना चाहिए। तो यदि आपको ये ग्राफ दिया हुआ है जी, तो इसके दो कंपोनेंट है, सी वन और सी टू। अब यहाँ पर जो वर्ड दिया हुआ है मैक्सिमल, मैक्सिमल का मतलब ये होता है कि जो आपने यहाँ पे कंपोनेंट देखे हैं, इस कंपोनेंट में, मतलब इस कनेक्टेड सब ग्राफ में यदि आप किसी और वर्टेक्स या एजेस का कॉम्बिनेशन लेते हैं तब ये आपका कंपोनेंट नहीं रहेगा। जैसे यदि हम ए बी सी डी में किसी और वर्टेक्स को अगर ऐड कर दें, मान लीजिए ई को ऐड कर दें, तो डी से ई एक एज बन जाएगी, तब ये आपका कंपोनेंट नहीं रहेगा। ठीक है, तो मैक्सिमल कनेक्टेड सब ग्राफ यहाँ पे होना चाहिए। अब मान लीजिए कि हम फिर से एक ग्राफ बना लेते हैं, कुछ इसी तरह से बना देते हैं।
ठीक है, जैसे ऊपर ग्राफ बना हुआ है वही वही के वही हमने बना लिया है, A B C D E F. अब यदि यहाँ से यहाँ कोई एज बना दें तब यहाँ पे कितने कंपोनेंट रहेंगे? अब देखिए पूरा ग्राफ फिर से कनेक्टेड हो चुका है, तो अब यहाँ पे कंपोनेंट नहीं है, अब ये सिंगल एक कंपोनेंट बन चुका है। ठीक है, तो कंपोनेंट आपके तभी आपको मिल सकते हैं जब आपका ग्राफ डिस्कनेक्टेड फॉर्म में दिया हुआ हो। ओके फ्रेंड, तो जो आपको ग्राफ दिया हुआ है यदि वो डिस्कनेक्टेड फॉर्म में है और उसमें जितने भी पार्टीशन आपको दिख रहे हैं वही उसके क्या कहलाते हैं, कंपोनेंट कहलाते हैं। बस कंडीशन क्या होनी चाहिए कि वह मैक्सिमल कनेक्टेड सब ग्राफ के फॉर्म में होना चाहिए। तो दोस्तों अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक है कट एज। कट एज की डेफिनेशन देखते हैं। An edge E of a graph G is said to be a cut edge और अ bridge. कट एज को क्या बोलते हैं हम? bridge बोलते हैं। Of G if G minus E is disconnected. बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है। आपको एक कनेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है और इस ग्राफ में से यदि आप कोई एक एज, एक एज ऐसी निकालते हैं, ऐसी एज एक हटा देते हैं जिससे कि ये ग्राफ क्या हो जाए, डिस्कनेक्टेड के फॉर्म में हो जाए, तो वह एज क्या कहलाती है, कट एज या फिर bridge कहलाती है। ठीक है, जैसे ये जो आपको ग्राफ दिया हुआ है ये आपको कनेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है। अब यदि इसमें से हम एज ई फाइव को हटा दें, ठीक है, मान लीजिए ये जो आपको ग्राफ दिया हुआ है इसको हम इस फॉर्म में लिख रहे हैं जी माइनस ई फाइव। किस एज को हटा रहे हैं हम? ई फाइव को हटा रहे हैं। तब हमारे पास जो ग्राफ है वो किस तरह बनेगा, इस तरह आपके चारों वर्टेक्स यहाँ पर है और चार वर्टेक्स यहाँ पर है। ठीक है, तो ये सभी एज है, ई वन भी है, ई टू भी है, ई थ्री भी है और ई फोर भी है, फिर ई सिक्स है, ई सेवन है, ई एट है और ई नाइन है, लेकिन कौन सी एज नहीं है, ई फाइव हमने यहाँ से हटा दी। तो अब आप देखिए ये जो कनेक्टेड ग्राफ है वो किस फॉर्म में बन गया है, डिसकनेक्टेड के फॉर्म में आ गया है। तो ऐसी एज जिसके हटाने से आपका कनेक्टेड ग्राफ डिसकनेक्टेड बन जाए वह एज क्या कहलाती है, कट एज या फिर bridge कहलाती है। फिर इसी प्रकार होता है आपका कट Vertex. यहाँ पर हम एज को हटाते हैं और यहाँ पे किसको कट करेंगे, वर्टेक्स को कट करेंगे, और ऐसा वर्टेक्स जिसको कट करने से या जिसको हटा देने से हमारा कनेक्टेड ग्राफ किस फॉर्म में आ जाए, डिसकनेक्टेड के फॉर्म में आ जाए, तो वह वर्टेक्स क्या कहलाता है, कट Vertex कहलाता है। कट Vertex को ही क्या बोलते हैं, आर्टिकुलेशन पॉइंट या फिर कट पॉइंट भी बोलते हैं। A vertex V of a graph G is said to be a cut vertex of G if G minus V is disconnected. ठीक है, मान लीजिए ग्राफ आपको दिया हुआ है जी और हम यहाँ से जी माइनस we four कर रहे हैं, किस वर्टेक्स को कट कर रहे हैं हम, we four को। तो देखिए V one, V two, V three, V four हट गया, V five, V six, V seven, V eight. ठीक है, ये आपका we one है, we to है, we three है, बी फाइव है, बी सिक्स है, बी सेवन है और बी एट है। अब बी फोर को यदि हम हटा देते हैं, बी फोर को हटा देते हैं तो बी फोर से जितनी भी एज एडजेसेंट थी वो सभी हट जाएगी। तो यहाँ से बी टू से बी फोर वाली एज, बी थ्री से बी फोर वाली एज और बी फोर से बी फाइव वाली एज, ये तीनों एज यहाँ से हट जाएगी। तो ग्राफ किस तरह से बनेगा, कुछ इस तरह से आपका ग्राफ बन जाएगा। तो अब आप इस ग्राफ को देखिए, ये कनेक्टेड ग्राफ था और ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया, मीन्स ये डिस्कनेक्टेड ग्राफ बन चुका है। तो ऐसा वर्टेक्स जिसको हटा देने से हमारा कनेक्टेड ग्राफ डिस्कनेक्टेड बन जाए तो वह वर्टेक्स क्या कहलाता है, कट वर्टेक्स कहलाता है। अब देखते हैं कट सेट की डेफिनेशन। तो दोस्तों कट एज के बाद निकल कर आता है कट सेट, ठीक है। The set of all minimum numbers of edges, इसमें हमको क्या निकालना है, किसको कट करना है, एजेस को कट करना है of G whose removal disconnects a graph G. यदि हम कुछ ऐसी एजेस का सेट निकालते हैं जिसको ग्राफ से हटाने के बाद हमारा जो कनेक्टेड ग्राफ है वो किस तरह हो जाए, डिसकनेक्टेड के फॉर्म में आ जाए, तब उन सेट को, उन एजेस के सेट को क्या कहा जाता है, कट सेट ऑफ ग्राफ कहा जाता है। Thus a cut set S of a satisfy the following. मान लीजिए जो कट सेट हमने निकाला है, जो एजेस का जो सेट हमने निकाला है उसको एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तब क्या क्या होना चाहिए, S is a subset of the a set E. जो एस में जितनी भी एजेस है वो किसकी सबसेट होनी चाहिए, ग्राफ की जितनी भी एजेस है उनका सबसेट होना चाहिए। सेकेंड है removal of edges from a connected graph G disconnected G. मतलब यदि जितनी भी हमने एजेस एस में लिखी हुई है उन एजेस को यदि हम ग्राफ कनेक्टेड ग्राफ जी से हटा देते हैं तो हमको क्या मिलना चाहिए, डिसकनेक्टेड ग्राफ मिलना चाहिए। No proper subset of G satisfy the condition, इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए अब जैसे मान लीजिए ये हमारे पास एक ग्राफ दिया हुआ है, ये अभी आपको ग्राफ दिख रहा है किस तरह से, कनेक्टेड के फॉर्म में दिख रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए हम यहाँ से हटाते हैं एजेस, मान लीजिए हम हटा देते हैं ए सी एच, कौन कौन सी हटा रहे हैं हम, ए सी एच हटा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे पॉसिबल कॉम्बिनेशन अलग-अलग बन सकते हैं, ऐसा नहीं कि एक या दो बनेंगे, आप बहुत सारे कॉम्बिनेशन यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे अभी हमने क्या बनाया, ए सी एच बनाया, मतलब यहाँ से किस किस को हटाना है, ए सी एच को हटाना है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, कट सेट कहलाएगा, ठीक है। तो कट सेट हम क्या ले रहे हैं यहाँ पे, ए सी एच, तीन एच को यहाँ पे हम हटा रहे हैं। वर्टेक्स बनाते हैं पहले, इतने वर्टेक्स हैं हमारे पास, ए को हटा दिया है, सी को हटा दिया है और एच को हटा दिया है, बाकी एजेस बना देते हैं।
ठीक है, ए हट गया, सी हट गया और एच हट गया, ठीक। तो देखिए अब ये जो कनेक्टेड ग्राफ था ये किस फॉर्म में आ चुका है, डिस्कनेक्टेड फॉर्म में आ चुका है, दो पार्ट में ये डिवाइड हो गया है, ठीक है। तो ये जो एजेस का सेट है इसी को का, का, क्या कहा जाता है, कट सेट कहा जाता है। लेकिन जो थर्ड कंडीशन है वो भी सेटिस्फाई होनी चाहिए। थर्ड कंडीशन क्या कह रहा है, no proper subset of G satisfy the condition. That means यदि हम लेते हैं इस तरह का कोई सेट लेते हैं ए सी एच डी, तो ये कट सेट होगा या नहीं, is not cut set. अब क्यों नहीं होगा, because its proper subset, its proper subset, proper subset का मतलब इनमें से कोई एक और हम रिमूव कर दें, तो मान लीजिए प्रॉपर सबसेट क्या हो सकता है इसका, ए सी एच, ठीक है, A C H is a cut set, ठीक है, करके देख लेते हैं। ये देखिए ए सी एच हमने अभी यहाँ पे बनाया था, तो यदि आप इसको कट सेट बोलना चाहते हैं तो इसका जो प्रॉपर सबसेट है वह कट सेट नहीं होना चाहिए। यदि इसका प्रॉपर सबसेट कट सेट होता है तब हम इसको कट सेट नहीं बोल सकते। तो ये है आपकी third condition, no proper subset of G satisfy the condition. Okay, तो इसके अलावा भी और, और भी आप कट सेट ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये पहला एग्जांपल है, एक और ले लेते हैं हम। मान लीजिए हम यहाँ पे कोई सेट लेते हैं इस तरह से, cut set A B E F, ठीक है, तो ए बी ई एफ को हटा दीजिए, पहले हम वर्टेक्स बना लेते हैं। ए को हटा दिया, बी को हटा दिया, ई को हटा दिया और एफ को हटा दिया, क्या बचा, डी बचा, यहाँ पे जी बचा है और यहाँ पे आई बचा है और सी बचा है और एच बचा है, ठीक है। तो इस वाले जो कट सेट हमने लिया है इसको भी देखिए, इसको यूज़ करने के बाद ये ग्राफ आपका जो कनेक्टेड ग्राफ था डिस्कनेक्टेड फॉर्म में आ चुका है। लेकिन साथ ही साथ थर्ड कंडीशन पे भी ध्यान देना, इसका यदि कोई प्रॉपर सबसेट कट सेट बन जाता है तब आप इसको कट सेट नहीं बोल पाओगे, ठीक है। इस तरह आप और भी कट सेट यहाँ पे निकाल सकते हैं। सिंपली यदि आप सिर्फ आई को भी हटाएं तब भी एक ये कट सेट हो सकता है, ठीक है। सिंपली अब अगर देखिए, अगर आप सिर्फ आई को निकालते हैं तो आप अब इसको कट सेट नहीं बोलोगे, ठीक है। यदि आपका जो एजेस का सेट ले रहा है और वो सिंगलटन है, मतलब उसमें सिर्फ एक ही एज है, तो फिर वो कट सेट ना होके कट एज हो जाता है। कट सेट आपका तभी कहलाएगा जब उसमें एक से ज़्यादा एज का आप ग्रुप ले रहे हो, ठीक है। तो आई यहाँ पे क्या है, कट सेट ना होके आई आपका कट एज है या फिर bridge है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.